खाल ही में हूती ने इसराइल के तेल अविव में एक बड़ा ड्रोन हमला किया था। किया था उस वक्त उसने यह जरूर बताया था कि तैल अविव पर हमले में जाफा ड्रोन याणी याफा ड्रोन का इस्ते किया गया है और उसने जाफा यानी कबजे वाले फिलिस्तीन जिसे आज तेल अविव के नाम से जाना जाता है उस पर बहुत बड़ा अटेक किया था लेकिन अब हुती ने इस ड्रोन के रहस्य से पूरी तरह से परदा हटा दिया है हूती की सैने मीडिया ने इस ड्रोन की लाँचिंग और एग्जिबिशन का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इस याफा ड्रोन की खास्यतों को बताया गया है पूती का कहना है कि ये ड्रोन पूरी तरह से स्वदेशी है ये एक लंबी दूरी वाला ड्रोन है इस ड्रोन का इस्तिमाल कई उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है साथ ही इस ड्रोन को उच्च विस फोटक हत्यारों से लैस किया जा सकता है और ये radar और air defense system को चकमा दे सकता है हूती का कहना है कि ये drone बेहद ही विद्ध्ध्धन सक है ये एक advanced drone है और तक्नीकी रूप से कई एहम चमताएं है हूती का ये भी कहना है कि इस drone का इस्तिमाल पहली बार 19 जुलाई 2024 को तैल अवेव यानी याफा पर हमले के लिए किया गया था उस वक्त इस drone ने सीधा हमला किया जिसमें एक इसराइली सेक्लर की मौत हो गई थी जबकि कई घायल हुए थे और इस हमले के बाद ही इसराइल ने यमन के होदेदा शहर में बने तेल डीपो पर कई एर स्ट्राइक की थी जिन में भयान अगधमाके हुए थे और कई लोगों की मौत भी हो गई थी वही तेल अविव पर हमले के बाद हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायसारी ने तुरंत तेल अविव को एक असुरक्षित इलाका घोशित किया था और इसे हूती के हमलों का वैंद टार्गेट भी बताया था और याया सारी ने ये भी कहा था कि हम इसराइल के भीतर एहम टार्गेट्स पर हमला करने से बिलकुल भी नहीं हिचकेंगे और तो और याया सारी ने ये भी कहा था कि यमन के लोग एक लंबी जंग के लिए तैयार हो रहे हैं जो इसराइल द्वारच शेड़ी गई है वहीं याफा ड्रोन को लेकार हूती के नेता सेयद अब्दुलमलिकल हूती ने कहा था कि एक एडवांस ड्रोन है जो महतुपूर्ण रणनीतिक और तक्नीकी शम्ताओं से लैस है ये लॉंग रेंज और बेहद ही विद्वन सक ताकत से लैस है अब्दुलमलिकल हूती ने ये भी कहा था कि इस ड्रोन द्वारा इसराइल के काफी भीतर हमला करना एक नया और महतुपूर्ण बदलाव है इस से इसराइल में काफी परेशानी हुई है और बाहरी ताकतों की एक मिसाल भी कायम हुई है अब्दुल्मलिक अल्हुती ने अपने बयान में ये तक कह दिया था कि याफा पर हमला करना इसराइल के लिए मानसिक रूप से एक बहुत बड़ा जटका है यहां तक कि इसराइली ने तरतुने भी इस बात को माना है हालकी जिस ड्रोन से ये हमला किया गया था उस ड्रोन को लेकर अब्दुल्मलिक अल्हूती का कहना है कि ये ड्रोन पूरी तरह से यमन में बनाया गया है और हूती की एरफोर्स ने इसे लॉंच किया था मलिक ने उन सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया जिनमें ये कहा गया था कि इस ड्रोन को किसी अन्य देश या पक्ष ने बनाया है